गीता में श्री कृष्ण बताते हैं, कहते हैं अर्जुन दो ही चीज़ें हैं, एक वैराग्य है और एक अभ्यास है। अभ्यास एंड वैराग्य। विवेकानंद ने शायद इसी चीज़ को कोट किया होगा और उन्होंने लिखा know the truth and practise the truth, सत्य को जानो और उसको प्रैक्टिस करो। तो विवेकानंद के सारी वाणी, सारे वचन या तो उपनिषदों से हैं, गीता से हैं, और वो इंटेलेक्चुअल हैं, वो बहुत चीज़ों को पकड़ते, पर पकड़ते according to his guru, living ideal, Thakur Ramakrishna Paramahansa. और परमहंस जी बड़े भोले सीधे। अब अगला शब्द मैं नहीं कहूँगा क्योंकि वो दुनिया के सबसे बड़े मास्टर हुए, पर तुम्हारे घर में कोई भोला सीधा हो जाए तो अगला शब्द मूर्ख कह दोगे तुम कि भोला सीधा मूर्ख थे। पर ठाकुर कितने भोले, कितने सीधे, कितने सजल, सहज, सरल, और बड़े बड़े योगी, याज्ञिक, तपी, ध्यानी सब आते थे और ठाकुर के सामने आकर एकदम चुपचाप हतप्रभ हो जाते थे। उनको दे, उनकी जीवन चर्या देखकर, जीवन शैली देखकर, उनका आनंद आह्लाद देख करके। तो पहली बात तो यह है कि आप किस प्रकार का जीवन लीड करते हैं उससे किसी का कोई भी विरोध नहीं होना चाहिए। आपके वस्त्र कैसे हैं, आपका रहने का तरीका क्या है, भोजन इत्यादि कैसे। बस इतना कहूँगा कि किसी जीव इत्यादि को मत मारिए। आपको कोई मारे, आपके बच्चे को मारे तो आपको अच्छा नहीं लगता, तो आप भी किसी को मार कर, किसी के बच्चे को मार करके जीव के स्वाद के लिए खाओगे, इट्स नॉट गुड. और कुतर्क भी मत करना कि क्या पौधों में जान नहीं होता, तो पौधों और तुम्हारे बेटों में तो बहुत अंतर है ना। अपने बेटे और पौधे में पहले किसको बचाना चाहोगे आप? एक पौधे बचाओगे कि बेटे बचाओगे? बेटा ही बचाओगे ना, हाँ ठीक है। तो वो तड़फ जब किसी जीव के भीतर में होती है, खैर ये अलग विषय है। मैं शाकाहारी हूँ और शाकाहारी को, शाकाहारी होना इंसानियत है, मानवता है, मनुष्यता है। जो लोग मानवता की बात करते हैं, जो लोग ह्यूमैनिटी की बात करते हैं, जो लोग शांति की बात करते हैं कि हमारा धर्म शांति प्रिय है, हम शांति धर्म से आते हैं, but where is Shanti? You are killing somebody, some प्राणी, क्रिएचर। इस दुनिया में जो भी भगवान के बनाए हुए क्रिएशन हैं, मुर्गा है, मुर्गी है, बकरी है, बकरा है, कुछ भी है, वो भी अपना छोटे छोटे बच्चे होते हैं, कुछ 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 करते रहते हैं, पंछी होते हैं। तो मैं इसके पक्षधर में हूँ। और मैं क्या, आप मानव हो तो आप रहो, चूँकि आप मानव हो तो आपको ये अधिकार है मार के किसी को खा जाओ, हैं? ये तो घोर अन्याय है, इससे बड़ा अन्याय क्या हो सकता है? एंड आई आई थिंक ये क्राइम है।
इससे बिगेस्ट क्राइम कुछ नहीं हो सकता। एक नॉलेजफुल बंदे को, एक आदमी को जो आप ही की तरह बुद्धि रखता है, सोच रखता है, विवेक रखता है, उसके मर्डर को जो आप करते हो तो आप पर मर्डर के चार्ज लगते हैं। पर एक प्राणी जो अपने आप को बचाने में असमर्थ है, आप थोड़े चालाक हो, गड्ढे खोद देते हो, उसमें फंसा लेते हो, कुछ ऐसे रख करके नेट रख देते हो, जाल रख लेते हो, फंसा लेते हो, और आप अपने आप को चालाक समझते हो, तो ये कैसी चालाकी है? एंड I think ये चालाकी नहीं है, ये श्रूडनेस है, ये क्राइम है एक प्रकार का। उन बेजुबान तो मैं नहीं कहूँगा, हाँ बेजुबान इसलिए कहा जाता है, बोलते तो वो भी हैं, अब हमारी तुम्हारी समझ में नहीं, हम समझ नहीं पाते, नहीं तो बोलते तो वो भी अपने बच्चे को देख करके, छोटी सी चिड़िया को देख करके बड़ी चिड़िया कुछ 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 करती है, छोड़ी वाले किच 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 वो भी करती है। उनका आपस का संवाद है, प्रेम है, आह्लाद है। एक बंदर के बच्चे को देखो, बंदरिया लेकर के खूब ऐसे प्रेम कर रही है, ऐसे करके उसको ऐसे ऐसे निकाल रही है, उसको ऐसे क्या क्या नहीं करते। एक बछड़े को देखो, गाय के बछड़े को मैया कैसे चाटती है, जैसे तुम्हारी माँ तुमको दादी तेल लगाती थी, वैसी पूरी गैया अपने बछड़े को तेल लगाती, चाटती, उसको प्रेम करती। तो जीवों की हत्या अगर कोई कर रहा हो और वो धार्मिक होने का दंभ भरे, तो इन माई आईज इम्पॉसिबल। आप रिलीजियस हो सकते हैं पर आप स्पिरिचुअल नहीं हो सकते। रिलीजन हो सकता है आपका, रिलीजन, इसको ढूंढिएगा ये शब्द कहाँ से आया, पर आप स्पिरिचुअल नहीं हो सकते, आध्यात्मिक नहीं हो सकते, आत्मवत नहीं हो सकते, क्योंकि आत्म शब्द का अर्थ है कि अपनी ही आत्मा सब में व्याप्त है, चतुर्दिक। फिर किसको मारें, कैसे मारें? तो ये बड़ी कठिनाई चीज़ें हैं, बट हमने Rituals ऐसे ऐसे बनाए हुए हैं एंड Rituals के पीछे हम छुपते हैं। धर्म का काम है एक बेहतर समाज का निर्माण, बेहतर मनुष्य का निर्माण, जहां खुले रूप से सांस ले सकें, जी सकें, आह्लादित रह सकें, सभी मिलकर रह सकें। बट उस रिलीजियस चीज़ों के पीछे, Rituals के पीछे छुप कर अगर अपने डिजायर्स को पूरा करते हैं, I think ये ईश्वर के बनाए तो नहीं हो सकते, ये नॉटी मनुष्यों के बनाए हुए हो सकते हैं। मैं उनको चतुर तो नहीं कहूँगा, चालाक, वो भी लोमड़ी की तरह, चालाक इन बैड सेंस, चतुर इन गुड सेंस। चतुर जिसने अपने जीवन को सुंदर बना लिया, सत्यम शिवम सुंदरम, और उनको देख करके और लोगों को सत्यम शिवम सुंदरम के पथ पर ले जा रहे हैं, उनको चतुर कहते हैं। और ये चालाक कौन है? तो वो चालाक वो लोग हैं सक्सेस एट एनी कॉस्ट, चाहे किसी की लाश पे चढ़ के भी हमें सफलता क्यों ना प्राप्त करनी पड़े, लाशों की सीढ़ियाँ क्यों ना बनानी पड़े। तो ये सक्सेस की परिभाषा बैड सेंस में है, एंटी ह्यूमन है, एंटी स्पिरिचुअल है एंड एंटी सोशल है एंड आई थिंक सब सब कुछ एंटी है, सब कुछ उसके विरुद्ध है, एंटी एग्जिस्टेंस। सो धर्म की परिभाषा जो हमने बहुत सारे ग्रंथों को पढ़कर और अपने गुरु से सीख कर जाना, वो एक ही शब्द में है। आप एंटी एग्जिस्टेंस हैं या एग्जिस्टेंस के साथ हैं, अस्तित्व विरोधी हैं या अस्तित्व के पक्ष में खड़े हैं आप। इतना ही धर्म का परिभाषा है। हमारे गुरुदेव बहुत प्यारी बात कहा करते थे कि स्वयं बचो, लोगों को बचाओ, स्वयं बढ़ो और लोगों को बढ़ाओ। तो कभी-कभी मुझे लगता था कि भाई ऐसा कहना चाहिए कि लोगों को बचाओ और खुद बचो। पर बाद में जब मैं एरोप्लेन में गया और चढ़ा, और जब ऑक्सीजन मास्क के लिए वो एयर होस्टेस सब बताने लगी कि कृपया दूसरों की मदद करने से पहले अपना मास्क लगा लें, तो मुझे लगा कि ये सही है कि जब हम स्वयं बचेंगे तो हम लोगों को बचा पाएंगे, हम स्वयं स्वस्थ होंगे तो लोगों को स्वास्थ्य के लिए प्रेरित कर पाएंगे, और हम स्वयं बढ़ेंगे, बढ़ेंगे in the sense of blissfulness के लिए मैं कह सकता हूँ। अगर फिजिकली कहते हैं आप या भौतिक रूप से, सांसारिक रूप से, घर हो, मकान हो, ये भी बुरी बात नहीं है, धन होना बुरी बात नहीं है। तो इस सेंस में भी आप भी बढ़ें, लोगों को भी बढ़ने का अवसर प्रदान करें। आप बचें, लोगों को बचने का अवसर प्रदान करें और उनकी सहायता करें। दिस इज़ धर्म। इतना ईजी है। मेरे गुरुजी ने बस इतना ही, इतने शब्द बताए, बस यही धर्म है। अब इसके ऊपर बड़ी-बड़ी किताबें लिखी जा सकती हैं, बड़े-बड़े बुक्स लिखे जा सकते हैं, बड़े-बड़े थीसिस एंड बड़े-बड़े दर्शन इस पर आ सकते हैं। इम्प्लीमेंट कैसे करना है इसके लिए तरीके अलग-अलग हो सकते हैं। और तरीके तो इतने हो सकते हैं कि आठ अरब लोग हैं, आठ अरब मत हो सकते हैं, मत आठ अरब हो सकते हैं, और इसमें कोई बुराई नहीं है। इस पूरी दुनिया में जितने भी लोग हैं उतने भी मत हो जाएं तो बुरी बात नहीं है। बस मत का उद्देश्य क्या है, उद्देश्य समान है कि नहीं, उद्देश्य एग्जिस्टेंशियल है कि नहीं, उद्देश्य ब्लिसफुलनेस के लिए है कि नहीं, blissfulness of universe including me. अगर ये है तो जितने भी मत हैं कोई बुराई नहीं है, आप जितने मत रख लीजिए कोई बात नहीं। और बोले आपके हिंदू धर्म में तो शैव हैं, शाक्त हैं, तो हनुमान जी वाले हैं, तो फलाने, अरे भाई हम तो कह रहे हैं ये तो कम है, सबके अलग अलग हो जाए, बट मोटो क्या है? अगर वो मोटो ठीक है, नहीं तो एक बहुत बड़ा वर्ग हो सकता है, करोड़ों संख्या आपकी हो, बट आपका मोटो ही ठीक नहीं है, तो वो बहुमत से धर्म नहीं बना करता। याद रखना, <laughs> बहुमत धर्म नहीं बनाते हैं, सत्य अकेला ही होता है। कोई जदी तुर डाक सुने ना ऐसे तो एकला चलो एकला चलो। गुरुदेव रविंद्रनाथ टैगोर ने इस बात को कहा।
तो बहुमत से सरकारें बना करती हैं, बहुमत से समाज के कुछ प्रेसिडेंट इत्यादि बनाया करते हैं, बट बहुमत से धर्म <laughs> नहीं बनता है। बहुमत से स्पिरिचुअलिज्म का कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आत्म आत्मवान होना तो निहायत ही एकांतिक बात है। एकाग्रता, एकांत, धीरता, गंभीरता, पठन पाठन, अध्ययन, साधन, तपस्या, इसमें बहुमत की कहाँ जरूरत है। चलिए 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 चलिए, तपस्या, स्नान करना है, चलिए सब लोग गंगा, अरे अब तुम जाओ स्नान करिए आओ, तुमको तपस्या करनी है। ध्यान करना है, ध्यान करना है, आप क्यों नहीं किए? कोई उठा ही नहीं तो हम भी नहीं उठे। कमाल है भैया, कोई नहीं उठा तो तुम नहीं उठे। तुमको ध्यान करना है, उस ध्यान, उस बोध से प्रतिबोध तक तुमको पहुंचना है। कोई उठे ना उठे, इससे तुम्हारा क्या मतलब है? हाँ, आप एक कॉल कर सकते हैं, लोगों को कह सकते हैं, अपने आसपास के लोगों को प्रेरणा दे सकते हैं, बट वो नहीं किया तो मैं नहीं किया, ये बात समझ में नहीं आती। तो बहुमत से धर्म का कोई मतलब नहीं होता। बहुमत से कम्युनिटीज़ बनते होंगे, बट बहुमत से स्पिरिचुअलिज्म का, आध्यात्म का तो कोई मतलब नहीं है। I am damn sure.